न्यूज़ नेशन से दिल्ली के वित्त मंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि दिल्ली का बजट बनाना काफी चैलेंजिंग रहा है। सिसोदिया ने यह भी कहा कि 6 प्रतिशत ग्रोथ रेट के साथ बजट बनाया है। सिसोदिया ने कहा कि दिल्ली को तिरंगे से सजाएंगे, दिल्ली में 500 जगह पर तिरंगे लगाए जाएंगे। दिल्ली में नई शिक्षा क्रांति की बात सिसोदिया जो हर बार कहते हैं, क्योंकि उनके बजट में सबसे ज्यादा वो आवंटन शिक्षा के क्षेत्र में ही रखते हैं। क्या कहा उन्होंने, आइए सुन लेते हैं।
मनीष जी, बजट में बहुत सारे चैलेंजेस थे क्योंकि पूरा साल तो कोरोना में बीत गया। किस तरीके से, कि, क्या क्या सोच के साथ ये बजट बना?
बहुत चैलेंजिंग था, आप सही कह रहे हैं। और कोविड की वजह से इकोनॉमी डाउन थी, टैक्स कलेक्शन भी बहुत डाउन था। तो वैसे में जितना टारगेट हम सोचते थे दिल्ली में ग्रोथ का, रेवेन्यू के, उतना तो नहीं, पर फिर भी अच्छी बात यह है कि 6% ग्रोथ के साथ ये बजट बना है पिछले साल के मुकाबले, और इसको हम हासिल करके रखेंगे।
मनीष जी, हम लोगों ने देखा है, वो दौर देखा है जब सरकार ने ये कहा कि पैसा ही नहीं है। मैंने कल भी ये पूछना चाहा था, आज उसको थोड़ा सा अगर आप बता पाएं कि कैसे सरकार ने बिल्कुल टैक्सेस बढ़ाने से लेकर इस बार टैक्स नहीं बढ़े हैं, हमने देखा है, वो फॉर्मूला क्या था जो इस तरीके से ग्रोथ हो पाई?
फॉर्मूला ये है कि आप लोगों को वातावरण बनाओ, लोगों की कमाई का वातावरण बनाओ, लोगों की आमदनी, लोगों की बचत का वातावरण बनाओ। उससे एक तो इकोनॉमी बढ़ती है आपकी और लोगों की पारिवारिक आय बढ़ती है। जो हमने कल मैंने बजट में भी जिक्र किया, दिल्ली की पर कैपिटा इनकम इस समय पूरे देश की एवरेज पर कैपिटा इनकम से 3 गुना है। यानी कि जो लोगों की कमाई है दिल्ली में 3 गुना है बाकी देश के बाकी एवरेज हिस्से से। तो वो कहीं ना कहीं सरकार की नीतियों में जो एक अलग तरीके का खुलापन आया है, सरकार ने लोगों को ईज़ ऑफ लिविंग की सुविधाएं दी हैं कि आप चिंता मत करो, आपका बिजली का बिल का खर्चा नहीं बनेगा, आपका पानी का बिल का खर्चा नहीं बनेगा, तो आदमी के पास पैसा बच रहा है। तो जो 25-30 हज़ार रुपये बच रहा है वो मार्केट में खर्च कर रहा है। जब मार्केट में खर्च कर रहा है तो उससे नए जॉब क्रिएट हो रहे हैं और नया बिजनेस क्रिएट हो रहा है, और इसकी वजह से सरकार के पास टैक्स भी आता है।
हमारी शान Tirangaa आपके कमरे में भी नजर आ रहा है हमें, और अब 500 जगहों पर लगेगा। इसके पीछे क्या सोच है? क्योंकि झंडा तो झंडे से देशभक्ति आएगी, इस तरीके की बात कहाँ से सोच में आई?
नहीं आती है। हम बचपन से हम देखते आए हैं कि राष्ट्रगान होता है या सामने Tirangaa होता है जब फहराया जाता है तो एक अलग तरीके का रोमांच आता है मन में देशभक्ति को लेके, और ये सोचते हैं कि आज ये है हमारी पहचान। तो जब हम आज़ादी की 75वीं सालगिरह मनाएंगे तो चारों तरफ दिल्ली में तिरंगे दिखने चाहिए। देश, दिल्ली का आसमान तिरंगे से सजा होना चाहिए। हम सजाते हैं ना, कभी भी हम उत्सव करते हैं, कोई दिवाली करते हैं, कोई वर्षगांठ मनाते हैं, तो हम सजाते हैं। तो हमारा ये आइडिया है कि हम दिल्ली को सजाएंगे तिरंगे से और 500 तिरंगे पूरी दिल्ली में लगाएंगे।
जी, शिक्षा को लेकर हम आपका जुनून हमने देखा है। इस बार शिक्षा 2.0 क्या होने जा रहा है, ये पाठ्यक्रम, ये जो वर्चुअल क्लासेस क्या है, इन इन सब के बारे में अगर आप बता पाएं, इसकी सोच के बारे में बता पाएं।
अच्छी स्कूल बिल्डिंग बनाना, टीचर्स के बीच अच्छा अच्छा पढ़ाई का वातावरण बनाना और अच्छे रिजल्ट लाना पासिंग परसेंटेज में, ये हासिल हो गया। अब इसको आगे बढ़ाना है, अच्छी बिल्डिंग भी बनती रहेंगी, टीचर्स का वातावरण भी होता रहेगा और अच्छे रिजल्ट भी आते रहेंगे। लेकिन बड़े चेंजेस जिसके लिए हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं वो है तीन चीज़ें। पहला ये कि हर एक बच्चा जब स्कूल से कॉलेज से पढ़ाई करके निकले तो वो कट्टर देशभक्त हो, वो देश के लिए कुछ करना चाहे, उसके मन में हो कि मैं देश के लिए कुछ योगदान दूं, उसके अंदर ये भावना होनी चाहिए। दूसरा, वो अच्छा नागरिक हो, वो महिलाओं के लिए, परिवार के लिए, पर्यावरण के लिए एक बहुत संवेदनशील व्यक्ति होना चाहिए। तीसरा, वो केवल जॉब सीकर बन के ना निकले कि मुझे कोई नौकरी दे दे, वो कहे कि भाई मैं, मेरे पास ये योग्यता है, आपके पास कोई नौकरी है तो दे दो, नहीं तो मैं नौकरी क्रिएट भी कर सकता हूँ। वो दुनिया में हो रहा है, तो वो जॉब क्रिएटर बन के निकले, संवेदनशील बन के निकले और कट्टर देशभक्त बन के निकले। ये हमारी एजुकेशन से अपेक्षा है। तो वैसी ही हमें पढ़ाई करनी है, वैसी हमें एग्जाम सिस्टम बनाने हैं। अब हम उस पर काम कर रहे हैं।